खाञ उपचार कर लिया, बाद इंसेक्टिसाइड से उपचार कर लिया, उसके बाद लास्ट में आप उसको जीवाने उपचार करेंगे और उसके बीच में आप कम से कम एक घंटे का कैप रखेंगे और उसके बाद जिवानुखाद से उसका उपचार करेंगे अब जिवानुखाद का उपचार करने के लिए आपके पास आपको जो है एक पूसा संपूर के नाम से जिवानुखाद पूसा संस्तान में उपलब्ध है उससे आपको बीज का उपचार करना है इस पूसा संपूर में तीन जिवानुखाद जिसमें एक नायटोजन इस्तरी करन करता है दूसरा फास पोरस की उपलब्धा बढ़ाता है और तीसरा पोटास की उपलब्धा बढ़ाता है इसके अलावा आप पूसा संपूर के साथ सर्थ जिंक जो आज कल सभी धान की फसल में जिंक का प्रियोग करते हैं जिंक सल्पेट से उसके लिए जिवानुखाद एक जिंक वाला जो जिंक की उपलब्धा बढ़ाता है उसका भी आपको उपचार बीज का करना है तो पहले आप बीज का उपचार कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊँगा उसके लिए जो पूसा संस्थान में पूसा संपूर उपलब्ध है जो 100 मिली लीटर के तरल घोल के रूप में उपलब्ध है वो आपको लेना है और जिंक वाला जो घोल है वो तरल है वो 50 अमेल के लिक्विड में उपलब्ध है तो दोनों को आपको लेना है और दोनों को आपको बीज की मात्रा के हिसाब से उसका डाइलूशन करना है क्योंकि धान के आप देखेंगे नरसरी के लिए आपको 20 किलो के करीब एक हेक्टेर के लिए बीज लेना है उसको एक बीकर में जैसे ह हम उसको मिला लेंगे पूसा संपून को और इसके अलावा उसके साथ साथ हम जिंक वाला भी मिला लेंगे क्योंकि इस समय हमारे पास बीज हम कम ले रहें तो उस हिसाथ से हमने कम मात्रा ली है मगर यह एक सीशी जो है वह एक एकर के लिए आपके पास है अब हम बीज का उपचार करेंगे इसके लिए हमने जो पूसा संपून और जिंक का गोल है उसको पानी में थोड़ा डायलूट कर लिया है उसको हम बीज के उपर धीरे धीरे मिलाएंगे धीरे धीरे डालेंगे उसके बाद हम हाथ से जिसमें हमने गिलाव चड़ाया हुआ है नंगे हाथ से ना करें और उससे धीरे धीरे उसको मिला देंगे और हमारा प्रियास यह रहेगा कि सारे बीजों के उपर हमा जो जिवानों का घोल है वो मिल जाए और सारे बीज हमारे गीले हो जाए यह हमारा जिवानों खाज का जो हमारा घोल है वो मिल जाएगा और जब 20 सब अच्छे से गिले हो जाएं तो उसको फिर हम इसको हवा फैला देंगे और उसको हवा में इसको सूखने के लिए रख देंगे आधा एक गंटे में ये सूख जाएगा उसके बाद हमको इसका नरसरी में बुआई करना है या खेत में जो हम एरोबिक राइस की बा है वो पूसा संस्थान में उपलब्ध है और पूसा संपून का रेट जो है वो एक सो पचास रुपए का है जो आपको एक एकर में प्रियोग करना है और जिंक वाला जो टीका है उसको पिशत्तर रुपए में उपलब्ध है जो आपको वो उसको भी एक एकर में प्रियोग खुझ नाय